स्टूडेंट्स, CBSE का syllabus ninth, tenth, eleventh, twelfth, बहुत सारी चीजें syllabus के अंदर से डिलीट हो चुकी हैं। एक ब्रेकिंग न्यूज है। अब क्या क्या पोर्शन डिलीट हुआ है, मैं स्पेशली इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करूंगा 11th और 12th क्लास के syllabus की, Physics और chemistry, ठीक है ना। अब देखो, एक कॉन्सेप्ट माइंड में ये रहता है कि यार syllabus रिमूव हो गया है, यस रिमूव हो गया syllabus, कई चीजें डिलीट हो गई हैं, तो कितना पोर्शन डिलीट हुआ है? तो अकॉर्डिंग टू CBSE HRD minister के अकॉर्डिंग ये चीज बोली गई है कि 30% syllabus रिमूव हो, रिमूव हो गया है। लेकिन अब मैं आपको बताता हूं जो syllabus एक्चुअल में जो रिमूव हुआ है वो मानो आप 20 से 25% के आसपास वो चीजें रिमूव हुई हैं। एक अनुमान है उनका 30% syllabus उन्होंने रिमूव किया, लेकिन मैं आपको एक एक्चुअल डाटा देता हूं कि रियलिटी में जो syllabus है वो 20 टू 25 एंड 24-25 परसेंटेज के आसपास डिलीट हुआ है। अब चीजें कौन सी डिलीट हुई हैं? CBSE ने बोला है कि चीजें वही डिलीट हुई हैं जो हमने 10th में पढ़ी थी या हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, या फिर वो चीजें हम चैप्टर के अंदर रिवाइज करते हैं बार बार। जैसे मान के चलो 4 चैप्टर हैं तो कॉमन सा कई बार हम पढ़ लेते हैं, कॉमन सी चीजें चारों चैप्टर के अंदर आ जाती हैं, तो वो चीजें रिमूव हो गई हैं। यानी core concept will be retained, यानी जो कोर syllabus है, जो चीजें मेन है, इंपॉर्टेंट है, वो syllabus से रिमूव नहीं हुआ है। सो बिना टाइम वेस्ट किए हम डिस्कस करते हैं कि syllabus के अंदर से क्या-क्या चीजें डिलीट हुई हैं। वो देखो, deleted portion में है क्या। एक तो इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड है क्लास ट्वेल्थ के लिए, इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड, उसके अंदर से ये जो टॉपिक है चैप्टर नंबर 1 है, इसके अंदर से एक टॉपिक रिमूव हो गया है, कोई भी थिन सेल पर यूनिफॉर्मली चार्ज थिन सेल पर या इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर की तरफ हो या इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर की तरफ हो, वो चीज रिमूव हो गई है। दूसरा करंट इलेक्ट्रिसिटी, देखो इससे पहले करंट, अ, इलेक्ट्रिक चार्ज से पहले एक चैप्टर आता है, पोटेंशियल आता है, कैपेसिटर आता है, वो उसमें से कुछ भी रिमूव नहीं हुआ है, कुछ भी। लेकिन करंट इलेक्ट्रिसिटी पर डायरेक्ट पहुंचे हैं और करंट इलेक्ट्रिसिटी के अंदर से कार्बन रेजिस्टर कम किया है और कार्बन रेजिस्टर से colour coding of carbon resistor कम किया है। यार आसान सा टॉपिक था ये, एक नंबर का क्वेश्चन कई साल पूछा भी जा चुका है कलर कोडिंग में से। और पैरेलल और सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर भी रिमूव हो चुका है, जो कि हम 10th क्लास से पढ़ते हैं। नाउ चैप्टर नंबर 4, ये मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। इसके अंदर से साइक्लोट्रॉन, जो कि थ्योरेटिकल था, 4 नंबर का कई साल पूछा है साइक्लोट्रॉन, कई साल साइक्लोट्रॉन पूछा जा चुका है बोर्ड के अंदर, और थ्योरेटिकल था, हम आसानी से इसको चीजों को रट के भी करके आ सकते थे। वर्किंग आती थी इसकी, होता क्या है साइक्लोट्रॉन वो आता था, ठीक है ना, और थ्योरी इसके बारे में हमें लिखनी होती थी। अब देखो नेक्स्ट, मैग्नेटिज्म एंड मैटर में से क्या रिमूव हुआ है। इसमें magnetic field intensity due to a magnetic dipole, bar magnet, हम मैग्नेटिक डायपोल को बार मैग्नेट भी बोलते हैं, अलोंग इट्स एक्सिस, किसी एक्सिस पर मैग्नेटिक डायपोल की वजह से हमें मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी बतानी होती थी, वो रिमूव हो गया, या इसकी परपेंडिकुलर एक्सिस पर, यू एक्सिस पर हमें बतानी होती थी, वो चीजें भी रिमूव हो गई हैं। अब torque on magnetic dipole in uniform magnetic field, किसी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के अंदर टॉर्क रिमूव हो गया है, ठीक है, ये चीजें रिमूव हो गई। दूसरा, एक नंबर की चीजें कई साल इसके अंदर से एग्जांपल पूछे जा चुके हैं, जो मैं अब नेक्स्ट डिस्कस करने जा रहा हूं। Para, dia, ferro magnetic substances with example. Paramagnetic क्या होता है, डायमैग्नेटिक क्या होता है, फेरोमैग्नेटिक क्या होता है, ये सब चीजें विद एग्जांपल रिमूव हो गई हैं। आगे electromagnets and factors affecting their strength and paramagnets, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। आगे अब देखो अल्टरनेटिव करंट के अंदर क्या चीजें रिमूव हुई हैं। अल्टरनेटिव करंट के अंदर बेसिक कुछ रिमूव नहीं हुआ है, एक्चुअल में जो मेन चीजें थी उनको हम डिलीट कर ही नहीं सकते थे कैसे भी, क्योंकि सर्किट्स थी उनको रिमूव नहीं कर सकते थे। इसमें से फिर इन्होंने क्या रिमूव किया, एक तो पावर फैक्टर और एक इन्होंने वाटलेस करंट, एक छोटा सा टॉपिक है वाटलेस करंट, यानी जिसको हम आइडियल करंट भी बोलते हैं, ये चीज रिमूव हो गई है। आगे एक हुआ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के अंदर से स्टार्टिंग का टॉपिक है जिसे हम डिस्प्लेसमेंट करंट की बात करते हैं, वहां डिस्प्लेसमेंट करंट स्टार्टिंग का टॉपिक है, वो चीज रिमूव हो गई है। आगे देखो ray optics and optical instrument में से जो चीजें रिमूव हुई हैं, इसमें से जनरली टेंथ क्लास का बहुत सारा syllabus रिमूव हुआ और ट्वेल्थ का भी। देखो reflection of light, spherical mirror और मिरर फॉर्मूला जो हम पढ़ते हैं टेंथ के अंदर, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। कई साल डेरिवेशन आ चुका है मिरर फॉर्मूला का, ये चीजें रिमूव हो गई हैं। आगे स्कैटरिंग ऑफ लाइट, मैं इसी साल इसी साल क्वेश्चन पूछा है और इससे पहले भी क्वेश्चन आ चुके हैं स्कैटरिंग ऑफ लाइट पर कि स्काई का जो कलर है ब्लू क्यों होता है और रेडिश क्यों होता है सनसेट के टाइम और सनराइज के टाइम, ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं इसी साल, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। और resolving power of microscope and astronomical telescope, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। और पोलराइजेशन पूरा रिमूव हो गया है भाई, पोलराइजेशन पूरा रिमूव हो गया है। पोलराइजेशन है, प्लेन पोलराइज है, ब्रूस्टर लॉ कई साल पूछा जा चुका है, एक नंबर का आता है। और देखो use of plane polarise light and polaroid, ये सारा सारा रिमूव हो गया। अब इसके बाद बोर्ड काफी छोटा था इसलिए मैंने इन चीजों को यहाँ डिस्कस कर दिया है। अब मैं आपको बोल के चीजें बता देता हूँ कि कौन कौन सी चीजें रिमूव हुई हैं। देखो एक टॉपिक है हमारा dual nature of radiation and matter, इसके अंदर से जो टॉपिक रिमूव हुआ है वो हुआ है जर्मन एक्सपेरिमेंट, डेविजर जर्मन एक्सपेरिमेंट, ठीक है ना। ये एक्सपेरिमेंट एक इंपॉर्टेंस रखता था एक्चुअल में, तो ये भी रिमूव हो गया है। आगे देखो न्यूक्लियाई के अंदर से जो चीजें रिमूव हुई हैं वो रेडियो एक्टिविटी, इस साल रेडियो एक्टिविटी पर क्वेश्चन डेरिवेशन आ चुका है, डेरिवेशन इस साल पूछा जा चुका है, सेक्शन डी पांच नंबर का क्वेश्चन आया था। अब देखो एक तो रेडियो एक्टिविटी और alpha beta and gamma particles and their properties, यानी अल्फा बीटा और गामा पार्टिकल्स जो रेज होती हैं उनकी प्रॉपर्टी रिमूव हो गई है। अब आपको अल्फा बीटा गामा की प्रॉपर्टी पढ़ने की नीड नहीं है। आगे radioactivity decay law, decay law पर इस साल डेरिवेशन आया था जिसकी मैं अभी बात कर रहा था।
ठीक है ना, तो ये भी रिमूव हो गया। और half life and mean life ये भी रिमूव हो चुका, ठीक है। और binding energy per nucleon and its variation with mass number, यानी बाइंडिंग एनर्जी भी रिमूव हो चुकी है टॉपिक के अंदर से, इस टॉपिक के अंदर से। क्लियर है ना। आगे देखो सेमीकंडक्टर और इलेक्ट्रॉनिक्स, ये लास्ट टॉपिक बचता है। सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स में से जो चीजें रिमूव हुई हैं वो है आपका materials, device and simple circuit, materials, device and simple circuits. और जो मेन चीज है कई साल पूछा जा चुका है वो चीज भी यहां से रिमूव हुई है, Zener diode, Zener diode and their characteristics and Zener diode as a voltage regulator, ये चीज भी रिमूव हो चुकी है। Zener diode as a voltage regulator, ये चीजें भी रिमूव हो चुकी हैं। तो ये तो CBSE ने क्लास ट्वेल्थ के लिए चीजें रिमूव की हैं। अब आपको इस चैनल पर कंप्लीट नए syllabus के अकॉर्डिंग 2020-2021 के जो syllabus के अकॉर्डिंग चीजें आपको कंप्लीट मिलेंगी। सबसे इंपॉर्टेंट, जो स्टूडेंट्स JEE के लिए प्रिपरेशन करते हैं, NEET के लिए प्रिपरेशन करते हैं या अदर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन करते हैं, उनका क्या होगा? लेकिन अभी भी अभी भी ऐसा कोई गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन नहीं आया, ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया कि JEE का syllabus कम हो गया है, NEET का syllabus कम हो गया, क्या किसी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम का syllabus कम हो गया है Physics का। तो याद रखना ये सिर्फ और सिर्फ बोर्ड के लिए है, CBSE बोर्ड के लिए है। लेकिन जो अभी JEE के लिए है उनको तो यार कंप्लीट पढ़ना होगा। खैर अभी ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है कि JEE के लिए syllabus चेंज हुआ है, और आपके मुझे लगता है कि syllabus JEE और NEET के लिए भी syllabus चेंज नहीं होगा, मुझे ऐसा लगता है। ये आखिरकार ये चीज़ें तो तब क्लियर होंगी जब जैसे ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा। लेकिन अगर JEE के लिए syllabus चेंज नहीं हुआ तो हम लोगों के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम तो आएगी ही आएगी, ठीक है। देखो इसके बाद मैं आपसे डिस्कस करता हूँ इलेवंथ क्लास का क्या क्या syllabus रिमूव हुआ है। इलेवंथ क्लास में बहुत माइनर, बहुत माइनर, बहुत कम चीज़ें रिमूव हुई हैं, ठीक है। तो आप जाएं, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगी, pdf मिल जाएगी, आप इलेवंथ का चेक करें कि इलेवंथ का क्या क्या syllabus रिमूव हुआ है पीसी का। और आपको ट्वेल्थ की भी, इसकी भी डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगी पीसी की, आप जाएं वहां चेक करें कि क्या क्या चीज़ें रिमूव हुई हैं। एक बार मैं आपको ट्वेल्थ chemistry का आपको एक एक्सप्लेन कर देता हूं कि क्या चीज़ें एक्चुअल में डिलीट हुई हैं। देखो यार सॉलिड स्टेट में से यार जो कम हुआ है ना वो इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज कम हो गई हैं, और band theory of metals, conductors, semiconductors and insulators and N and P type semiconductors, ये सब रिमूव हो गया है। सॉलिड स्टेट दो साल से CBSE से रिमूव हो गया था, लेकिन इस साल ट्वेल्थ में ऐड किया CBSE ने, और अब सॉलिड स्टेट में से उसने टॉपिक्स रिमूव कर दिए हैं। अब सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में से एक तो वांट ऑफ फैक्टर था जिस पर न्यूमेरिकल बनने के चांसेस होते थे, हम भी बहुत फोकस देते थे, और जहां JEE और मेंस एडवांस और NEET के अंदर क्वेश्चंस बनते हैं वांट ऑफ फैक्टर पर, यहां से आपका CBSE में से रिमूव हो गया है वांट ऑफ फैक्टर, जो कि सॉल्यूशन का एक टॉपिक है, और एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास जो इसी के अंदर टॉपिक कंसल्ट किया जाता है, ये भी रिमूव हो गया है। अब देखो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंदर से क्या चीजें रिमूव हुई हैं। एक तो हुआ है आपका फ्यूल सेल, और एक हुआ, हुआ है lead accumulator and corrosion, law of electrolyte. यार लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस में से हम कई साल क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ये आसान था, ये भी चीजें रिमूव हो गई हैं। ड्राई सेल भी पूछा जा चुका है, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। और electrolytic cell and galvanic cell, ये ड्राई सेल के एग्जांपल हैं, ये भी चीजें रिमूव हो गई हैं।
अब देखो केमिकल काइनेटिक्स में से क्या चीजें रिमूव हुई हैं, कॉन्सेप्ट ऑफ कोलिजन थ्योरी, ठीक है, और activation energy and Arrhenius equation, ये चीजें रिमूव हो गई हैं, आर्नेस इक्वेशन और एक्टिवेशन एनर्जी और कॉन्सेप्ट ऑफ कोलिजन थ्योरी। अब देखो सरफेस केमिस्ट्री के अंदर से जो रिमूव हुआ है वो हुआ है इमल्सन। ये भी कई साल CBSE ने डेफिनेशन पूछ चुका है कि इमल्सन है, इमल्सिफिकेशन होता क्या है। तो इमल्सन रिमूव हो गया, टाइप्स ऑफ इमल्सन रिमूव हो गया है, कैटलिस्ट भी रिमूव हो गई है। कैटलिस्ट दो टाइप की होती है, एक तो होमोजीनियस और एक होती है हेट्रोजीनियस। अब यार जो इंपॉर्टेंट था ना एक्टिविटी एंड सिलेक्टिविटी इस टॉपिक का जो इंपॉर्टेंट था, जब हम बंदे को कराते थे कि एंड में यार आप इन सब चीजों को देखो कि पेपर फंसने के चांसेस होंगे, अच्छा पेपर हो जाएगा, वो भी चीजें रिमूव हो गई हैं, एक्टिविटी और सेलेक्टिविटी जिसके चांसेस होते थे, एंजाइम कैटलिस्ट, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। अब देखो general principle of process of isolation of element, ये पूरा का पूरा एंटायर चैप्टर ही डिलीट हो गया है, ठीक है ना। अब पी ब्लॉक में से तो पिछले साल भी syllabus रिमूव कर दिया था, फिर इस साल क्या रिमूव किया है वो देखो आप। Preparation and property of phosphine, sulphuric acid, industrial process of manufacturing oxides of nitrogen, ठीक है ना, स्ट्रक्चर ओनली, सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चर, और phosphorus, allotropic forms, compounds of phosphorus, preparation of properties of halides and oxoacids, ये चीज अभी रिमूव हो गई है। अब डी एंड एफ ब्लॉक में से क्या हुआ है रिमूव, इस साल क्वेश्चन जहां से बने थे K two C R two seven, K M N O four से जहां से क्वेश्चन बनते हैं, इसी साल क्या हर साल एक नंबर का क्वेश्चन बनता है, एक से दो नंबर का आता ही आता था वो क्वेश्चन, फिक्स थी इक्वेशंस, वो चीजें भी रिमूव हो गई हैं। वो देखो क्या है, केमिकल एक्टिविटी ऑफ लैंथेनाइड्स, एक्टिनाइड्स और electronic configuration, oxidation states and comparison with lanthanides, preparation and property of K M N O four and K two C R two O seven. यहां से प्रिपरेशन रिमूव हुई है एंड प्रॉपर्टीज रिमूव हुई है, ठीक है ना। अब देखो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के अंदर से क्या रिमूव हुआ है, वो हुआ है स्ट्रक्चर एंड स्टीरियोमेरिज्म और इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, ठीक है ना, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। अब नेक्स्ट ऑर्गेनिक की तरफ मूव करते हैं। हेलोएल्केन्स एंड हेलोरीन्स में से क्या रिमूव हुआ है, uses and environmental effect of dichloromethane, trichloromethane, tetrachloromethane, iodoform, freons, DDT. खैर इसमें से कोई ज्यादा मेन चीजें रिमूव नहीं हुई है, ठीक है, डीडीटी कई साल पूछा जा चुका है बोर्ड के अंदर। अब alcohol and phenol and ether, इसमें से आपका जो रिमूव हुआ है वो है uses with special reference to methanol and ethanol, इसमें से भी कोई खास रिमूव नहीं हुआ है। और aldehyde, ketone and carboxylic acid में से आपका कुछ भी रिमूव नहीं हुआ है। अमाइंस के अंदर से चीजें, अगर मैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करूं तो अमाइंस में से चीजें रिमूव हुई हैं, वो है diazonium salts and preparation and chemical reaction and importance of synthesis organic chemistry. यहां से जो इंपॉर्टेंट था, कई साल चांसेस बनते थे, हम भी वहां चीजें फोकस देते थे एट द एंड ऑफ, जब आपका एग्जाम नियर था तब।
वो था डायजोनियम सॉल्ट एंड प्रिपरेशन और केमिकल प्रॉपर्टीज, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। अब देखो बायोमोलिक्यूल्स में से क्या रिमूव हुआ है, वो हुआ है आपका सुक्रोज, लैक्टोज, मेल्टोज, ये सब रिमूव हो गए हैं। एक एक नंबर की डेफिनेशन पूछी जा, जा चुकी है और जाती थी। पॉलीसैकेराइड्स क्या होते हैं, स्टार्च, सेलुलोज, ग्लाइको, ये ग्लाइको, ग्लाइकॉन, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। Importance of carbohydrate, vitamin, classification and function, enzymes और hormones, elementary of idea excluding structure. यहां से जैसे जनरली पूछा जाता था कि एंजाइम्स क्या होते हैं, डेफिनेशन पूछ ली जाती थी, विटामिन की डेफिनेशन पूछ ली जाती थी, ये चीजें भी रिमूव हो गई हैं। पॉलीमर्स पूरा ही एंटायर चैप्टर डिलीट हो गया है और chemistry in everyday life entire chapter remove हो गया है। तो यार देखो बहुत बड़ा syllabus रिमूव तो हुआ है सरफेस केमिस्ट्री में से और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में से, केमिकल काइनेटिक्स में से और बायोमोलिक्यूल्स, और तीन चैप्टर तो टोटली रिमूव हो गए हैं। एक तो पॉलीमर, एक केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ और एक आपका general principle of process of isolation, ये वाला। आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर आ, सभी pdf मिल जाएंगे, आप जाके वहां भी चेक कर सकते हैं।